Hey welcome back to channel guys this is T and you are watching online money as usual अगर guys आपको channel अच्छा लगता है इसका concept अच्छा लगता है तो make sure आप channel को subscribe करके bell का icon जरूर प्रेस करें और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इस वीडियो को like करें क्योंकि आपका एक like मुझे motivate करता है आपके ये अच्छे से अच्छा content ले के आने के लिए तो make sure आप like करें और चैनल को subscribe करें So let's go So just so आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूं और इससे पहले भी मैंने बताया था कि email जो list है वो आपकी money list है Yes guys आपने बहुत बार सुना होगा money in the list, money in the list, money in the list तो मैंने बहुत पहले कुछ videos बनाई दी, जिसमें मैंने बताया था कि email का concept क्या है, email से आप कितना ज्यादा ओर्णिंग कर सकते हो, ठीक है So इसके behalf पे, इसके base पे बहुत साए लोगों ने मुझे message किया कि sir हम लोगों ने email collect किया है, I don't know कि वो लोग इतना तेजी से email कैसे collect कर ले रहे हैं हम लोगों ने कहा कि हम लोगों ने 50 के, मतलब 50,000 email, मतलब अगर आपके पास 50,000 email है, literally आप एक luck पती हो, और maybe आप करोड़ पती हो, अगर आप सही से email marketing दानते हो, तो आप एक करोड़ पती हो, but guys मैं यहाँ पर आपसे एक question करूँगा, और आपको उसका answer comment में देना है, और जरूर देना है, तभी आप एक सही marketer हो, मतलब यहीं कि आप marketing concept को समझते हो, सुनो, तो अगर मैं और आप एक ही train में travel कर रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, और मैं आप से मिलता हूं उस train में, और एक बार हमारी मुलकात होती है, हम लोग मिलते हैं, और हमारी बात चीत उस train में हो एक दूसर से interact नहीं करते, तो क्या इस condition में आप मुझे कभी याद रखोगे, या आपके साथ मेरा relationship आगे बढ़ पाएगा, या हम लोगों का जो relation है, वो strong हो पाएगा, please let me know in the comments कि आपका क्या सोच है, इसके उपर, आप मुझे comment में जरूर बताओ, लेकिन मेरा answer यह है कि नहीं, कभी भी हमारा relation नहीं बन पाएगा, और यही चीज़ आप लोग करते हो, मुझे पता है वोग जो बोल रहा है कि मैंने 100 के email या 50 के email collect कर लिया है, बट मुझे earning नहीं हो पा लिया है, क्योंकि आप ये गलतिया कर रहे हो, जो मैं भी आपको बताने जा रहा हूँ, सब अगर वो 50 और 60 के email दे रहे हैं, तो वो लोग ही क्यों ना इस email को use करके पैसे कमा पा रहे हैं, because वो सारी emails dead है, targeted नहीं है, तो सबसे बड़ी गलती तो ये है आपकी, दूसरी गलती ये, कि अगर आपके पास well targeted email है, बहुत अच्छे audience के, जो audience active है, तो आप उन्हें email send करना start करो, देखो आज के समय में autoresponder बहुत ज्यादा सस्ता है, आप builder ले सकते हो, 69.9 dollar का आता है, builder और उसमें आपको हर वो tool मिल जाता है, funnel, email automation, landing page and lot of things, social proof, floating videos, बहुत सारी चीज़े उसमें मिल जाती है, पूरी चीज़ें से 69.9 dollar में, तो आप क्या कर सकते हो, इस autoresponder का use करना start करो, लोगों को अपना email भेजो, अपने बारे में बताओ, उनको value share करो उनके साथ, तो ऐसे करके आप उनसे relation बना पाओगे, और जो third step क्या करना है, कि आपको एक बहुत अच्छा product भूनने है, बहुत अच्छा मतलब जो product आपने भी use किया, आपको लगता है, ये product बहुत अच्छा है और ये आपके audience के लिए suitable है, तो जो product है, उसको आप send करना start करो, और उनको बताओ, this is the product which can give you lot of value, lot of money and lot of help, then वो लोग आपसे buy करेंगे, और आपको business आगे बढ़ेगा, बट याद रखना, अगर आप किसी चीज, किसी भी company से email खरीद रहे हो, या नहीं से भी email को collect करो, जो targeted नहीं है, तो वो आपके लिए waste of money and waste of time, तो अगर आपको well targeted email collect करना है, FBA का use करो, लोगों को कुछ provide करो, और उनसे उनका email लो, आपका एक email, मतलब एक email, अगर आप एक email पे 1 dollar भी spend करते हो, 70 rupees, तो आपको return 39 rupees दे सकता है, और more, हर email की मैं बात करो, अगर आपक तो हर email से आपको 40x return मिल सकता है, अगर आप एक email के पीछे 1 dollar भी spend करते हो, तो guys यह बहुत बड़ी market है, बड़ आपको सिर्फ email को collect नहीं करना है, आपको emails भेज के अपना relation maintain करना है, then उसके बात sell करना है, business is all about relation, अगर आप relation सही से maintain नहीं करते हो, सही से चीज़ों को carefully नह नहीं होने माला, so please guys, इस पर फोकस के साथ काम करो, because it's a large, big, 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 बहुत बड़ी market, so please guys, focus के साथ काम करो, और कोई question है, तो मुझे tag किया करो, अपने timeline में, या कहीं पर भी Instagram में, वाटर, कहीं पर मुझे tag करो, और मैं आपको उसका answer देने की पूरी कोशिश करूँगा, even और मुझे वीडियो बनाने की कोशिश चरूँगा, और अगर आपने में इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया, तो make sure आप Instagram पर मुझे फॉलो करो, because अभी मैं बहुत सारे content वहाँ पर share कर रहा हूं, और आप लोगों को बता रहा हूं कि market में क्या हो रहा है, और आप क्या